भारत सरकार के निर्देश अनुसार 31 मार्च 2018 से पहले आपको अपने आधार नमबर के साथ अपना मुबाइल नमबर को री टेरिफाई करना यानि अपने मुबाइल नमबर का दुबारा सत्यापन करना अनिवारिय है नमस्कार दोस्तों फ्री सेयर में आपका स्वागत है मैं हूँ मननबाच पही आपके साथ दोस्तों इंडियन गौर्मेंट की गाइड लैंग के अनुसार 31 मार्च 2018 से पहले हमें अपने मुबाइल नमबर को आधार से वेरिफाई कराना जरूरी है नहीं तो आपका नमबर बं अपने मुबाइल को आधार से वेरिफाई करने का तरीका वो भी घर बैठे आपको कहीं भी दोस्तों जाने की ज़रूरत नहीं है आप घर बैठे या आफिस से ही अपने मुबाइल को पांच मिनट में आधार से लिंक कर सकते हैं अपनी पसंद की भाशा को सारे कॉल्स के लिए डिफॉल्ट भाशा के रूप में से लिए करना चाहते हैं तो एक दबाएं नहीं तो दो दबाएं भारत सरकार के निर्देश अनसार 31 मार्च 2018 से पहले आपको अपने आधार नमबर के साथ अपना मुबाइल नमबर को रिवेरिफाई करना यानि अपने मुबाइल नमबर का दुबारा सत्यापन करना अनिवारिय है दुबारा सत्यापन की प्रत्रिया आरंब करने से पहले अपना आधार नमबर तयार रखना न भूले क्योंकि आपको उसे आईवियर पर दर्च करना होगा अपने आधार नमबर के साथ दर्च किये गए मुबाइल नमबर भी साथ रखें क्यूंकि उस पर एक OTP बेज दिया जाएगा आपके नाम पर लिए गए किसी अन्य वोड़ फोन या फिर वोड़ फोन के अलावा लिए गए कोई अन्य मुबाइल नमबर भी वत्या तयार रखें ताकि आप उन्हें आई वियार पर घोशित कर सकें री वेरिफिकेशन प्रसेस यानि पुलह सत्यापन की इस प्रक्रिया को जारे रख कर आगे बढ़ने से ये माना जाएगा कि आप www.fordphone.in हमारे इस वेब साइट पर दिये गए नियमो और शटल से सहमत है अगर आप एक भारतिय नागरिक है तो एक दबाएं अगर आप एक विदेशी नागरिक है तो दो दबाएं मेरी ओर से एक तत्वारा अपने मुबाईल नमर के सप्यापन करने के अनुमती है और इसे आधार अधिनियम 2016 के अंतरगत UIDAI के तरिए जनसांगी के प्रमाई करन के लिए मेरी सुमती मरी जारी चाहिए आपके आधार नमर के साथ आपके वोड़ फोन नमर के सत्यापनी प्रक्रियाच जारी रखने के लिए एक दबाएं कुछे आपने बाहरांकों का आधार नमर पेस्च करें आपके दुबारा दैच किया गया आधार नमर है चार प्राच चार साथ कन्फर्म करने के लिए एक दबाएं अपने आधार नमर को दुबारा दिच करने के लिए दो दबाएं OTP यानि One Time Password आने के लिए एक दबाएं यदि आपके पास पहले से ही एक OTP यानि वन टर्म पास्वर है, और दो दबाएं. धन्यवाद, OTP आपके आधार से रिजिस्टर कैने के आधार से जुड़े हुए मुबाइल नमबर पर भीच दिया जाएगा. मैं फिलाल जिस मुबाइल नमबर का इस्तमाल करता हूँ, वो है 9, 8, 8, अपने आधार से जुड़े हुए मुबाइल नमबर पर भीचे गए 6 अंकों वाला OTP दर्च करें. खृप्या, इंपुट उपलप्त कराएं. खृप्या, इस नमबर के अलावा आपके अन्य वोड़ोफोन कनेक्शन की संख्या तरच करें. यदि आपके पास कोई अन्य वोड़ोफोन कनेक्शन नहीं है, तो क्रिप्या 0 यानि 0 तरच करें. थान्यवाद अपने आधार नमबर के साथ अपने मोबाइल नमबर के री वेरिफिकेशन के लिए किये गए आपके अनुरोट पर थारिवाई फिलहाई जारी है और 48 खंटों के बाद री वेरिफिकेशन की प्रक्रिया समाप्थ हो जाएगी वोट फोन केर में कॉल करने के लिए थन्यवाद कर दो कर दो कर दो कर दो कि री झापके अनुर।